हेलो एवरीवन, आज है 23 अगस्त और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Brightcom Group के बारे में। आज 5% का लोअर सर्किट इसने दिखाया है और क्यों ना दिखाए, क्योंकि भैया कंपनी दिक्कत में है और SEBI ने एक बड़ा ऑर्डर पास किया है जिसके चलते कह सकते हैं कि Brightcom Group की हालत ख़राब हो रही है। और एक बड़े खेल का भी खुलासा हुआ जिसके बारे में हम बातचीत भी करेंगे इस वीडियो में। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो अगर बात करी जाए Brightcom Group की तो तेईस रुपये पे ट्रेड कर रहा है। आज पाँच परसेंट का लोअर सर्किट लग गया है और पूरे दिन ये पाँच परसेंट का लोअर सर्किट लगा रहेगा। अगर बात करें हम पिछले एक महीने की तो आप देखो अप्स एंड डाउन्स वाला ग्राफ है, तेज़ी आई, गिरावट आई, तेज़ी आई, बाद में लगातार पाँच परसेंट का करेक्शन बना। एक दिन इसने अटेम्प्ट किया था कल संभलने का या फिर कह लो थोड़ा बहुत ऊपर जाने का, लेकिन आज फिर से पाँच परसेंट की गिरावट देखने को मिल गई क्योंकि खबर ही ऐसी थी। यहाँ पर अगर हम पिछले एक साल की बात करें तो 52% डाउन है, लेकिन खेल बड़ा इंटरेस्टिंग है। देखो पहले क्या था कि ये लगातार गिर रहा था, यहाँ पर लगातार गिर रहा था और जब अट्ठारह रुपये के करीब पहुंचा तब SEBI की तरफ से एक बड़ा ऑर्डर आया था और ये चीज़ थी कि भैया इनके अकाउंटिंग इरेगुलरिटीज़ की बात SEBI ने करी थी तब तो ये गिरा ज़रूर था, अट्ठारह से नौ रुपये पर गया था ये, लेकिन उसके बाद कुछ ऐसा हुआ कि नौ से तैंतीस पे चला गया, ये पैंतीस पे चला गया। तो ये जो तेज़ी आई थी कोई तुक नहीं बन रहा था इसका, ठीक है। और 35 से अगर आप देखो तो वापस से एक दोबारा प्रॉफिट टेकिंग देखने को मिली, अब वापस गिर रहा है ये। तो यहाँ पर पंप एंड डंप की स्कीम तो डेफिनेटली हुई ही है, उसमें कोई शक की बात नहीं है। और जब ये गिरावट आ रही थी तब भी मैंने आपको वीडियो बनाकर अपडेट किया था कि देखो भैया SEBI ने बहुत बड़ा झटका दिया ज़रूर है, तो यहाँ पर मत फंसना। हालांकि उसके बाद बहुत बड़ी तेज़ी भी आई थी और तब भी मैंने वीडियो बनाकर कहा था कि ये जो तेज़ी आ रही है उसका कोई तुक नहीं बन रहा है, तो, तो ज़रा संभल के रहिएगा इससे। और अब करेक्शन चल रहा है और अब बड़ी खबर यहाँ पर आई है कि SEBI ने फाइनली, फाइनली एक बड़ा डिसीजन यहाँ पर लिया है। Brightcom Group के जो सीईओ है और सीएफओ है उनको भैया कंपनी में कोई भी डायरेक्टर पोजीशन होल्ड करने से मना कर दिया है। अभी यहाँ पर खबर कुछ इस तरीके से है कि the Security Exchange Board of India has barred Brightcom Group chairman Suresh K Reddy from dealing in security market and from holding the position of director in any listed company for alleged shipping of, of a process of preferred allotment. और इतना ही नहीं, इतना ही नहीं, एक बड़े इन्वेस्टर का भी नाम आया है कि रेगुलेटर ने ऑल्सो प्रोहिबिट किया है जो वेटरन इन्वेस्टर शंकर शर्मा है। इसके अलावा 21 और एंटिटीज़ है एंड इंडिविजुअल्स है जो लोग भैया शेयर को डिस्पोज कर रहे थे, मतलब बेच रहे थे लगातार यहाँ पर, जबकि SEBI ने उनको मना किया था कि आप शेयर नहीं बेचोगे। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो उसको लेकर बड़ी अपडेट निकल कर आई है। और अगर इस चीज़ को हम डिटेल में समझे तो भैया मनी कंट्रोल में ये पूरा आर्टिकल छपा है कि SEBI ब्राइटकॉम का ये पूरा जो चीज़ हुई है, किस तरीके से यहाँ पर हुआ है। तो आज अगर हम देखें, हालांकि शंकर शर्मा ने अपना ओपिनियन भी ट्विटर पे शेयर किया है जो कि अभी एक्स बन चुका है। उन्होंने ये कहा है कि we have submitted all the requirement reconciled remittance data to SEBI today totalling 56.65 crore. मतलब अगर आप देखोगे तो शंकर शर्मा ने तकरीबन 1.5 करोड़ शेयर्स बेचे थे 37.70 रुपीस के प्राइस पर और टोटल इसका अमाउंट बनता है 56.65 करोड़ रुपीस। डिलेड वॉज because, देखो उनका ये डेटा उनको सबमिट करने में डिले हो गया क्योंकि भैया जो रिकंसाइलेशन डेटा है बैंक की तरफ से आने में टाइम लग गया उनको। उनका ये कहना है कि we will look forward for early closure of this matter, वो बातचीत करेंगे। और शंकर शर्मा उन 23 लोगों में से है जिन्होंने Brightcom Group में सेलिंग करी है according to the interim SEBI order. यहां पर अगर आप देखोगे तो the order dated 22 August was pass as part of the investigation into the company's preferential allotment of the share. The order was passed with urgency after finding clearly showed manipulation carried out by BGL, मतलब Brightcom Group की यहां पर बात करी जा रही है, in respect of BGL preferential allotment which inter alia involve. तो यहां पर सिंपल सी बात है कि भैया पैसों को मतलब जो शिप ऑफ किया गया, यहाँ पर अलॉट किया गया, तो ये दिक्कत है। यहाँ पर SEBI का जो यहाँ पर देखो अकॉर्डिंग टू द SEBI जो जो शंकर शर्मा को नोटिस भेजा गया है नंबर 25 was issued 1.5 करोड़ वारंट्स, मतलब shares at the price of 37.77 rupees a piece, which would have required him to pay 56.66 crore to the company, but only 39.98 crore was received, lending to short of, मतलब 16 करोड़ यहाँ पर शॉर्ट रहा है। तो ये भी है कि जो प्रेफरेंशियल अलॉटमेंट हुई है वो किस तरीके से हुई है और अभी पूरा जांच यहाँ पर जो है वो कर रहे हैं। मतलब सिंपल सी बात है, अभी पेमेंट अगर आप देखो even the 39.98 crore payment could not be verified, ये मार्केट रेगुलेटर का यहाँ पर कहना है। यहाँ पर देखो नवंबर 21 में Sharma has called BG BCG मतलब Brightcom Group a 4 AM stock and world is sleeping but the faint but it, मतलब सिंपल सी बात है भाई 4 AM को यहाँ पर ये हुआ है। तो दैट्स थोड़ा बहुत यहाँ पर डाउटफुल केस यहाँ पर आ ज़रूर रहा है और जिसको लेकर देखो SEBI भी जांच अभी कुछ भी अर्ली स्टेज में कहना मुश्किल है और कहीं ना कहीं मैं मानता हूँ कि यार जो भी है वो पता चल ही जाएगा। और यहाँ पर SEBI ने अभी हाल फिलहाल में जो Brightcom Group के सीईओ और सीएफओ है उनको अभी किसी भी पोजीशन से होल्ड करने से मना कर दिया गया है।
तो देखते हैं कि क्या चीज़ें निकल कर आती है। और अभी स्टे अभी SEBI जो है वो इनका ऑडिट कर भी रही है, जो स्टेशनरी ऑडिट है वो उसको ऊपर देख रही है कि क्या क्या हुआ है, जो इरेगुलरिटीज़ हुई है वो किस तरीके से हुई है, तो उस पर ये कर रहे हैं। मतलब अभी इन्होंने जो इतने बड़े इन्वेस्टर्स हैं उन सबको SEBI ने मना किया कि भैया कोई भी शेयर बेचेगा नहीं, यहाँ पर कोई भी नहीं बेचेगा शेयर। तो देखते हैं कि क्या चीज़ें निकल कर आती है। तो यहाँ पर ओवरऑल मैं इतना ही कहूँगा कि अभी भी चीज़ें इन्वेस्टिगेशन वाले फेज़ में है, तो अर्ली स्टेज में इसके ऊपर कुछ भी कहना, कमेंट करना जल्दबाजी होगी। लेकिन हाँ, जब किसी कंपनी पर इस तरीके की चीज़ होती है तो भैया पहली चीज़ मैं यही कहता हूँ, अवॉइड करो, ठीक है, अवॉइड करो। जब इतने एलिगेशंस लगते हैं तो अवॉइड करो। और जहाँ तक बात करें मार्केट कैप की, तो तकरीबन 4880 करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है। और कंपनी देखा जाए तो देखो यार, कंपनी का पी रेशियो सब कुछ अच्छा लग रहा है। अगर आप बुक पे देखोगे तो यार 3.45 का पी रेशियो है, करंट रेशियो अच्छा है, आरओई अच्छा है, डेट इनके ऊपर नहीं है, क्विक रेशियो अच्छा है, नेट प्रॉफिट मार्जिन सही है इनका। फंडामेंटल्स देखोगे तो आपको अच्छे लगेंगे यहाँ पर। इवन अगर आप इनके रेवेन्यू वगैरह भी देखो तो एक हज़ार छः सौ नब्बे करोड़ का रेवेन्यू इनका था, और प्रॉफिट देखो तो भैया 321 करोड़ का प्रॉफिट था। तो भैया प्रॉफिट मार्जिन भी इनके काफ़ी शानदार है। अगर मैं इनके नंबर्स को देख रहा हूँ तो मुझे बेहतर तो लग रहे हैं यहाँ पर, लेकिन बस यही है कि SEBI अब जांच कर रही हो। जब भी किसी कंपनी के ऊपर जांच होती है तो भैया उस टाइम पर कहीं ना कहीं थोड़ा सा दूरी बनाए रखना मेरे हिसाब से सेफ रहता है, सुरक्षित रहता है। जहाँ तक बात करें हम शेयर होल्डिंग की, तो यार प्रमोटर के पास बहुत कम होल्डिंग है, 18.44% की होल्डिंग प्रमोटर के पास पड़ी हुई है। प्रमोटर लगातार मतलब बेच रहे थे यहाँ पर, आप कह लो, जो SEBI कह रहा है कि भैया प्रमोटर लगातार बेच रहे थे, ये है यहाँ पर। आप देखो प्रमोटर की 3.67% की होल्डिंग गिरवी है, पब्लिक के पास 72.58% की होल्डिंग है और सबसे ज़्यादा उन्हीं के पास है। एफ आई एस लगातार बेच रहे और एक ही क्वार्टर में एफ आई एस ने बहुत बड़ी क्वांटिटी बेच दी। मार्च में 15.76% की होल्डिंग थी एफ आई एस के पास, आज 8.87% है, मतलब एफ आई एस ने एक ही झटके में सब कुछ बेच दिया। म्यूचुअल फंड के पास जितनी थी उतनी ही है, 0.08 परसेंटेज। इंश्योरेंस के पास कुछ भी नहीं है, अदर्स के पास 0.03% की होल्डिंग है। ये, ये जो पब्लिक में आपको 72.58 देखने को मिल रहा है, उसमें ही बड़े बड़े इन्वेस्टर जो है ना जो शामिल है यहाँ पर। तो मैं यही कहूँगा आपसे कि देखो यार कंपनी जो है वो फंडामेंटल तौर पे देखा जाए तो नंबर्स अगर मैं देखूँ इनके क्वार्टर ऑन क्वार्टर तो वो अच्छे लगते हैं, लेकिन लेकिन अगर मैं शेयर होल्डिंग पैटर्न देखूँ इनकी तो मुझे वो अच्छी नहीं लगती है। कंपनी में जिस तरीके से अप्स एंड डाउन, अगर मैं इसका ग्राफ देखूँ, चार्ट देखूँ, तो मुझे उतना कॉन्फिडेंस नहीं दे रहा है। एक झटके में बहुत बड़ी तेज़ी आ गई थी, 117 पे गया था, पेनी स्टॉक था ये, ठीक है। बाद में उतने ही बड़े क्रैकडाउन्स भी देखने को मिले यहाँ पर। तो पहली चीज़ तो ये कि भैया जब ये इतनी बड़ी तेज़ी थी तो डेफिनेटली प्रमोटर ने बहुत सारी प्रॉफिट बुकिंग यहाँ पर करी थी, और यही वजह है कि SEBI अभी जांच भी कर रहा है, बहुत कुछ देख भी रहा है, और जब उन्होंने कहा था कि इरेगुलरिटीज़ आई थी यहाँ पर, तो तब ये था उनका कि जब शेयर में तेज़ी थी, मतलब पहले क्या हुआ कि प्रॉफिट और रेवेन्यू को बढ़ा चढ़ा के दिखाया गया, जिसके चलते शेयर में तेज़ी आई, प्रमोटर ने प्रॉफिट बुकिंग किया। उसके बाद जब लगा कि यार दिक्कत में है तो उन्होंने बाद में थोड़ी बहुत क्वांटिटी खरीद भी ली थी यहाँ पर। तो ये एलिगेशंस यहाँ पर लगे हैं, ठीक है। तो देखते हैं क्या चीज़ें आउटकम निकल कर आता है। ओवरऑल अभी से कुछ भी कहना जल्दबाजी होगी, लेकिन सिंपल सी बात यही है कि जो रिटेल इन्वेस्टर्स है अभी तो भैया दूर रहना चाहिए, क्योंकि अभी तो गिरावट की शुरुआत हुई है यहाँ पर, अभी तो शुरुआत हुई है। अभी देखते हैं कि मामला कितना लंबा खींचता है और जो बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स हैं वो अभी बेच नहीं पाएंगे, डंप नहीं कर पाएंगे यहाँ पर, जिनके ऊपर मतलब SEBI ने रोक लगाई है कि भैया आप नहीं बेच पाओगे। तो, तो देखते हैं कि क्या होता है ओवरऑल यहाँ पर। तो सिंपल सी बात है, वेट एंड वॉच, ये मेरा ओपिनियन है, बाकी मर्जी आपकी है। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा, पसंद आए तो लाइक करो, शेयर करें। उसके अलावा एनालिसिस के लिए जिस पोर्टल का मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ Trade Brains, अगर आप भी इसको यूज़ करना चाहते हैं तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और अगर आप मेरा Coupon Code HSA20 का इस्तेमाल करोगे तो आपको 20% का डिस्काउंट भी मिल जाएगा। कई सारे बेहतरीन फीचर्स हैं यहाँ पर, जिनमें से एक है कि जो बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स हैं ना, वो क्या खरीद रहे हैं, उनका पूरा पोर्टफोलियो आप चेकआउट कर सकते हो। कई बार आपको पेनी स्टॉक भी देखने को मिलेंगे, कई बार आपको ऐसे शेयर भी देखने को मिलेंगे जिसका नाम तक आपने सुना नहीं होगा। तो देर किस बात की है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, Coupon Code का फायदा उठाइएगा जरूर। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा, पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करें। चैनल अगर पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Brightcom Group के बारे में आप क्या सोचते हैं, जो SEBI कर रही है और जो भी यहाँ पर हुआ है कंपनी को लेकर, वो उसके बारे में आप क्या सोचते हैं, वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.